नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel Pragati in life. दोस्तों आज हम देखेंगे Hight and distance, जो कि इस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और हाँ, चैनल पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसा वीडियो डेली देखने के लिए। तो चलिए देखते हैं Hight and distance का पार्ट वन है, बेसिक से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए Hight and distance, ये Hight and distance, देखिए इसमें दो कोण होता है। एक होता है उन्नयन कोण, उन्नयन कोण होता है, दूसरा होता है अवनमन कोण। दूसरा कौन होता है? अवनमन कोण होता है। देखिए दो कोण होता है, एक उन्नयन कोण, एक अवनमन कोण। तो देखते हैं एक उन्नयन कोण कब बनता है, अवनमन कोण कब बनता है। देखिए मान लीजिए कि एक व्यक्ति है, यहाँ खड़ा है, यहाँ एक जहाज उड़ रही है, यहाँ एक जहाज उड़ रही है। जब भी कोई ऊपर की ओर देखेगा, ये मान लीजिए कि ज़मीन है, ज़मीन पे आदमी खड़ा है, जब कोई भी ऊपर की ओर देखेगा तो ये सामने और ऊपर की ओर, ये कौन सा थीटा का कोण बनेगा? ये उन्नयन कोण बनेगा। ये कौन सा कोण बनेगा? उन्नयन कोण बनेगा। अब देखते हैं अवनमन कोण कब बनता है। मान लीजिए कि ये ज़मीन है, एक मीनार है, जब मीनार से है ऊपर, ऊपर से नीचे की ओर देखा जाता है तो ये जो थीटा बनेगा और ये सामने वाला का जो थीटा बनेगा दोनों बराबर होगा। तो ये अवनमन कोण, अवनमन कोण बनेगा। तो ये जो है, जैसे कि ये दो समांतर रेखा एक तिर्यक रेखा काटे थी, इसके ये जो है थीटा एकांतर कोण से बराबर होता है। इसी तरह ये भी अवनमन कोण, तो ये भी क्या हो जाएगा? अवनमन कोण हो जाएगा। ये आप लोगों को पता है कि जब कोई ऊपर की ओर देखेगा तो उन्नयन कोण, जब कोई नीचे की ओर देखेगा तो उन, अवनमन कोण होगा। इसमें एक बात ये और है कि जब भी कोण बनेगा ये समकोण त्रिभुज बनेगा। कैसा बनेगा सर? इसका समकोण त्रिभुज बनेगा। तो देखिए जब ये नब्बे डिग्री का हो गया तो आप लोगों को पता होगा कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री का होता है। तो जब ये नब्बे डिग्री का हो गया तो हम इसको थर्टी लेंगे या सिक्सटी लेंगे, यहाँ भी सिक्सटी, तो एक सौ अस्सी डिग्री का हो गया। जैसे कि ये हो गया, ये भी नब्बे डिग्री का हो गया, तो या हम इसको सिक्सटी लेंगे या इसको थर्टी लेंगे। तो एक और देखते हैं, जैसे कि ये समकोण त्रिभुज हो गया, तो मान लीजिए कि ये नब्बे डिग्री का है, तो नब्बे डिग्री, तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग जब एक सौ अस्सी डिग्री का होता है तो हम इसको पैंतालीस डिग्री मान लेंगे या इसको पैंतालीस डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री हो गया। तो देखिए आप देखते हैं, मान लीजिए ये समकोण त्रिभुज बना है, ये दूसरा समकोण त्रिभुज, ये नब्बे डिग्री का हो गया। तो मान लीजिए कि हम यहाँ थर्टी करेंगे तो यहाँ सिक्सटी करेंगे तो एक तब एक सौ अस्सी डिग्री का होगा। जब यहाँ नब्बे डिग्री करेंगे तो यहाँ पैंतालीस डिग्री करेंगे या यहाँ पैंतालीस डिग्री, तब एक सौ अस्सी डिग्री का होगा। तो देखिए इसका थर्टी डिग्री, सिक्सटी डिग्री, ये नब्बे डिग्री हो गया। हम इसको इक्वेशन बनाएंगे तो पैंतालीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, ये नब्बे डिग्री का हो गया। तो देखिए इसमें एक समकोण त्रिभुज जैसे कि लंब और आधार होता है, तो टैन आप लोगों को पता होगा कि टैन थीटा बराबर होता है क्या, लंब बटा आधार होता है। टैन थीटा बराबर लंब बटा आधार। तो मान लीजिए कि ये टैन थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री, तो इसका मान होता है one by root three. Tan thirty degree का मान क्या होता है, वन बाई रूट थ्री। तो थीटा के सामने वाला लंब होता है और उसके नीचे वाला आधार होता है और ये जो है ऊपर वाला कर्ण होता है। तो टैन थर्टी डिग्री का ये वन और ये रूट थ्री हो जाएगा। तो कर्ण कैसे निकालते हैं, तो कर्ण बराबर क्या होता है, देखिए कर्ण बराबर होता है रूट में लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो लंब कितना है, तो रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन यानी root four is equal to two हो गया, तो इसका मान टू हो गया। तो टैन, टैन थर्टी डिग्री के सामने वाला वन हो गया, सिक्सटी डिग्री के सामने वाला रूट थ्री हो गया और नब्बे डिग्री के सामने वाला टू हो गया। ये आप लोगों को याद करके रखना है। अब देखते ये जैसे कि टैन पैंतालीस डिग्री, तो आप लोगों को पता होगा कि टैन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है, वन होता है। तो ये मान लीजिए कि टैन पैंतालीस डिग्री तो सामने वाला लंब हो गया, बाटा आधार हो, तो लंब और आधार एक एक होता है, तो ये वन हो गया, ये वन हो गया। जब इसको कर्ण निकालेंगे, कैसे निकालते, वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर यानी लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर यानी रूट टू हो गया, ये रूट टू हो गया। तो पैंतालीस डिग्री के सामने वाला वन हो गया, इसके सामने वाला वन हो गया और नब्बे डिग्री के सामने वाला रूट टू हो गया। ये आप लोगों को दो चीज़ याद करके रखना है जो कि जल्दी क्वेश्चन बनेगा। जब भी थीटा थर्टी डिग्री दे तो उसके सामने वन और रूट थ्री के हल करेंगे। जब पैंतालीस डिग्री दे तो उसके सामने वाला वन और इसके सामने वाला वन, नब्बे डिग्री के सामने वाला रूट थ्री। इस पर कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, तो चलिए देखते हैं। देखिए मान लीजिए कि ये ज़मीन है, यहाँ एक मीनार खड़ी है और मीनार की ऊंचाई जो है सौ सेंटीमीटर है और यहाँ एक आदमी खड़ा है, मान लीजिए एक आदमी खड़ा है, ये आदमी जो है ऊपर की ओर देख रहा है, कहाँ देख रहा है? ऊपर की ओर। तो यहाँ जो है थर्टी डिग्री का कोण बन रहा है। तो पूछा गया है कि मीनार और आदमी के बीच की दूरी बताना है, आदमी और मीनार के बीच की दूरी निकालना है। तो देखिए जब tan थर्टी डिग्री आप लोगों को यहाँ जैसे कि सिक्सटी डिग्री यहाँ नब्बे डिग्री, तो जब ये थर्टी डिग्री हो गया तो ये कोण कौन सा बनेगा? समकोण बनेगा, तो नब्बे डिग्री का होगा, ये क्या हो जाएगा? सिक्सटी डिग्री का। तो थर्टी डिग्री के सामने का वन, सिक्सटी डिग्री के सामने का रूट थ्री हो गया और नब्बे डिग्री के सामने का टू हो गया। तो यहाँ दिया गया मीनार की ऊंचाई दिया गया है, तो एक सेंटी एक बराबर एक बराबर कितना दिया गया है? सौ सेंटीमीटर। निकालना है क्या? आदमी और मीनार के बीच की दूरी यानी रूट थ्री। तो रूट थ्री बराबर सौ में गुना कर देंगे यानी सौ रूट थ्री हो गया इसका सही आंसर। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन जैसे कि दिया रहता है, मान लीजिए सिक्सटी डिग्री पर दिया रहेगा चाहे पैंतालीस डिग्री पर। जैसे कि एक दीवार है, यहाँ से एक सीढ़ी लगी हुई है, जैसे कि ये सीढ़ी है दीवार पर खड़ी है, लेकिन सीढ़ी की लंबाई जो है पचास सेंटीमीटर है। कितना है? पचास सेंटीमीटर। और ये जो है पैंतालीस डिग्री का कोण बनाती है। ये दीवार है, ये एक सीढ़ी है, सीढ़ी दीवार पर खड़ी है, सीढ़ी की लंबाई जो है पचास सेंटीमीटर की है। तो पूछा गया है कि दीवार की ऊंचाई कितनी है, इसकी ऊंचाई निकालना है। जब ये पैंतालीस डिग्री का हो गया, ये समकोण है नब्बे डिग्री का, तो ये भी पैंतालीस डिग्री का हो जाएगा। तो आप लोगों को ये याद रखना है पैंतालीस डिग्री अनुपात पैंतालीस डिग्री यानी नब्बे डिग्री। तो इसके सामने वाला वन होता है, इसके सामने वाला वन और नब्बे डिग्री के सामने वाला रूट टू हो गया। जब ये आप लोगों को याद रहेगा तो जल्दी, जैसे कि पैंतालीस ये वन लिख देंगे, ये वन और ये टू लिख देंगे। तो यहाँ टू का मान कितना दिया गया है, तो रूट टू बराबर पचास सेंटीमीटर निकालना है। ये जो है इसकी ऊंचाई, दीवार की ऊंचाई यानी एक is equal to पचास बटा रूट टू हो, टू सेंटीमीटर हो जाएगा। तो चलिए इस पर कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया गया है कि एक पतंग के धागे की लंबाई जो है सौ सेंटीमीटर है, जो जमीन के साथ तीस डिग्री का उन्नयन कोण बनाती है, तो पतंग जमीन से कितनी ऊंचाई पर खड़ी है। देखिए ये जो है एक पतंग है, पतंग बना देते हैं।
ये पतंग है और ये जो है इसकी धागे की लंबाई कितनी है, 100 सेंटीमीटर। एक ज़मीन से एक बच्चा उड़ा रहा है 100 सेंटीमीटर, लेकिन इसका उन्नयन कोण जो है 30 डिग्री का बन रहा है। तो पूछा गया है कि ज़मीन से पतंग की ऊंचाई कितनी है, ज़मीन से पतंग की ऊंचाई कितनी है ये बताना है। तो जब ये 30 डिग्री का बन गया तो 30 डिग्री के सामने का ये जो 1 हो गया, ये रूट थ्री हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। ये 90 डिग्री का हो जाएगा, जब 30 90 एक सौ साठ यानी 30 डिग्री 60 डिग्री और ये 90 डिग्री, ये 1 हो गया, रूट थ्री हो गया और ये 2 हो जाएगा। तो जब 30 डिग्री दिया गया तो 1, ये रूट थ्री, ये 2 हो जाएगा। तो टू is equal to कितना दिया गया है, 100 सेंटीमीटर। पूछा गया है कि इसकी ऊंचाई, ज़मीन से पतंग की ऊंचाई यानी एक is equal to क्या होगा, यानी 50 सेंटीमीटर। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं कि 50 मीटर ऊंचे एक मकान के शीर्ष से सड़क पर खड़ा एक कार का अवनमन कोण 30 डिग्री हो तो मकान से कार की दूरी मीटर में क्या होगा। देखिए ये जो मकान है, ये ज़मीन पर एक गाड़ी खड़ी हुई, यानी सड़क, सड़क है तो सड़क पर एक गाड़ी खड़ी हुई है। ये मकान के शीर्ष से देखा जाता है, जब ऊपर से दे-, देखा जाता है तो अवनमन कोण बनेगा। ये जो है अवनमन कोण इधर और ये जब ये बन, जब ये कितना डिग्री का बन रहा है तो 30 डिग्री का, तो ये भी 30 डिग्री का हम नीचे ही बनाते हैं। जब ये अवनमन कोण कहेगा जितना कदम हम नीचे बनाते हैं तो ये हो गया 30 डिग्री का। लेकिन दिया गया है कि 50 मीटर ऊंचे एक मकान के, इसकी ऊंचाई दिया गया है कितना, 50 मीटर दिया गया है। तो पूछा गया है क्या, पूछा गया है कि मकान से कार की दूरी। देखिए ये मकान है और कार के बीच की दूरी पता करना है। तो जब 30 डिग्री है तो ये 90 डिग्री का हो जाएगा और ये 60 डिग्री का हो जाएगा। तो ये 30 डिग्री के सामने का 1, 60 डिग्री के सामने का रूट थ्री और 90 डिग्री के सामने का 2। तो जब एक is equal to दिया गया है 50, तो निकालना है क्या, मकान और गाड़ी की दूरी, तो रूट थ्री यानी 50 रूट थ्री हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एक टेलीग्राफ के खंभे तूफान के कारण टूटकर झुक गया और उसका शीर्ष भूमि पर एक बिंदु को जो खंभे की जड़ से आठ रूट थ्री मीटर की दूरी पर है तो 30 डिग्री के कोण पर स्पर्श करता है, तो खंभे की ऊंचाई क्या है। देखिए एक टेलीग्राफ है, मान लीजिए कि टेलीग्राफ है, तूफान के कारण ये टूट जाता है, यहाँ से टूट गया, यहाँ से टूट गया। ये जो एक टेलीफोन का तार है, खंभा है, यहाँ से टूटकर ये ज़मीन पर स्पर्श कर रहा है। जब ज़मीन पर स्पर्श कर रहा है तो जड़ से आठ रूट थ्री मीटर की दूरी पर, ये इसका मान दिया गया है कितना, आठ रूट थ्री दिया गया है। तो जबकि थर्टी डिग्री का उन्नयन कोण बन रहा है, कौन सा कोण बन रहा है, उन्नयन कोण, तो थर्टी डिग्री का। तो पूछा गया है कि तार के खंभे की लंबाई, तो देखिए जब थर्टी डिग्री है तो ये नब्बे डिग्री का हो गया और ये सिक्सटी डिग्री, तो थर्टी डिग्री के सामने का वन, सिक्सटी डिग्री के सामने का रूट थ्री और नब्बे डिग्री के सामने का टू, ये टू हो गया। ये जो टूटा हुआ है तो ये भी तो टू होगा ना, इतना ही टूटकर ये ज़मीन को स्पर्श कर रहा है। तो जब यहाँ रूट थ्री का मान दिया गया है एट रूट थ्री, तो एक निकालेंगे, इसको कटा देंगे तो ये आठ हो जाएगा। हम ये खंभे की लंबाई निकालना है तो वन और टू यानी थ्री हो गया, थ्री में एट से गुना कर देंगे यानी चौबीस मीटर या सेंटीमीटर होगा। इसकी लंबाई कितनी है तो चौबीस। ये पार्ट वन है। पार्ट टू में हम क्वेश्चन लेकर आएंगे, ट्वेंटी बीस क्वेश्चन लेकर आएंगे जो कि hight and distance के अलग अलग एग्जाम में पूछा गया है। तो उस वीडियो को देखिए, लेकिन इस वीडियो को देखिए, उसके बाद उस वीडियो को देखिएगा तो कुछ समझ में आएगा। तो चलिए, और हाँ, चैनल पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।